दोस्तों, आज के वीडियो में हम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के ई के वाई सी के लिए मंत्रा डिवाइस का सेटअप बताने वाले हैं। बहुत सारे VLE भाइयों ने हमको मैसेज किया था कि हमारा मंत्रा डिवाइस किसान सम्मान निधि के पोर्टल पर काम नहीं कर रहा है, तो चलिए हम आज उसी का सलूशन लेकर आए हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंप्लीट बताएंगे आपको और मशीन जो है चलाकर दिखाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैंने अभी एक कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करके कैप्चर के लिए यहाँ पर ला के रखा है। तो चलिए मैं कैप्चर फॉर ekyc मंत्रा पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से आपको ये network error failed to execute send और एक्समेल एच टी टी पी ये वाला लोकल होस्ट और ये सब सारी एरर शो हो रहा है। तो चलिए मैं इसको आपको एरर करने का सलूशन बताता हूँ। तो चलिए यहाँ से इसको ओके कर दीजिएगा। उसके बाद आपको कहीं भी क्रोम फ्लैग सेटिंग वगैरह नहीं करनी है, किसी भी सेटिंग को छेड़छाड़ नहीं करना है। मैं आपको जो सॉफ्टवेयर बता रहा हूँ आपको उसी को इंस्टॉल करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं कौन-कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने वाला हूँ उसको आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, मंत्रा आर डी सर्विस 1.0.3, दूसरा है M F S hundred client service, दोनों को ही आपको इंस्टॉल करना है। तीसरा, किसी भी सॉफ्टवेयर का आपको इंस्टॉल नहीं करना है। तो चलिए मैं बारी-बारी से इंस्टॉल कर लेता हूँ इसको। यहाँ पर नेक्स्ट, नेक्स्ट इंस्टॉल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसको फिनिश कर देना है। उसके बाद क्लाइंट सर्विस को इंस्टॉल करना है। फिर इंस्टॉल करना है आपको, आगे नेक्स्ट करना है, इंस्टॉल करना है। जैसा मैंने किया है सिर्फ आपको वैसा ही करना है। तो यहाँ पर देखिए आपका सीरियल नंबर वगैरह शो हो गया, इंस्टॉलिज कर लेना है। उसके बाद आपको स्टार्ट कैप्चर करके यहाँ पर देख लेना है। आपका सेटिंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से आपको एग्जिट करके फिनिश वाले बटन को यहाँ पर फिनिश कर लेना है आपको। आपके सामने इस प्रकार से एक पेज खुलेगा, यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके करना है। उसके बाद इसको काट देना है, इसको भी यहाँ से हटा देना है। उसके बाद इस वाले को चलिए हम देखते हैं यहाँ पर अब हमको क्या करना है। यहाँ पर हमने डिवाइस को एक बार फिर से निकाल करके सिस्टम में लगाना है। आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है।
आपको फिर से एक बार अपना डिवाइस निकाल करके लगाना है। यहाँ पर देखिए डिवाइस अटैच्ड और इस प्रकार से मैसेज आया है। हमको थोड़ा सा रुकना है यहाँ पर, और जब तक डिवाइस रेडी करके नहीं आ जाता है तब तक हम यहाँ पर कैप्चर ई के वाई सी नहीं करेंगे। थोड़ा सा रुक जाना है आपको। चलिए हम यहाँ पर देखते हैं क्या एरर आता है। अभी देखिए डिवाइस इज़ नॉट रेडी करके आ रहा है, तो एक बार पीछे आएंगे, उसके बाद फिर से हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर से अपना बायोमेट्रिक डिवाइस निकालेंगे और फिर से लगा देंगे यहाँ पर। देखिए firmware is ready to use करके मैसेज आया है, तो ऐसे ही आपको मैसेज आना चाहिए, उसके बाद ही आपको आगे बढ़ना है। तो मैं यहाँ पर कैप्चर फॉर ई के वाई सी मंत्रा पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देखिए पुट your finger करके आ गया है और यहाँ पर जैसे मैं रखता हूँ अपना फिंगर, हालांकि मेरा ये नहीं है लेकिन फिर भी यहाँ पर सक्सेस करके आ गया है। तो इसको क्या करूँगा मैं, यहाँ पर ओके नहीं करूँगा क्योंकि यह मेरा फिंगर नहीं है, इसलिए मैं यहाँ से बैक हो जाऊँगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको मैंने बताया, आपको कहीं भी कोई भी इस प्रकार सेटिंग को छेड़छाड़ नहीं करना है। आपको सिर्फ मैंने जो दो सॉफ्टवेयर आपको बताए हैं वो दोनों सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना है। पहला है आपका ये वाला, ये जो 1.0.3 वाला, दूसरा क्लाइंट सर्विस। इस प्रकार से आपको ये दोनों ही सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको एक दो बार रिफ्रेश कर लेना है, फिर आपका हो जाएगा। आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।